नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके चैनल fire in India में। काफ़ी समय हो गया मुझे वीडियो बनाए हुए, क्योंकि मैं काम कर रहा था एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपग्रेड पे, जो कि आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए ETF Shop से रिलेटेड, और वो है हमारा ETF Shop 3.0 with LIFO। तो दोस्तों, जो लोग मुझे ऑलरेडी फॉलो करते हैं उन्हें पता होगा ETF Shop क्या है और वो मेरी फेवरेट्स में क्यों है। तो आज मैं उसके बारे में आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताने वाला हूं और ये 3.0 क्या है उसके बारे में बताने वाला हूं, क्योंकि ये है एक नया अपडेट जो आप सब लोगों को बहुत पसंद आने वाला है, I am very sure. तो आज के वीडियो का एजेंडा क्या है, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ETF Shop है क्या। ETF Shop को मैंने पिछले साल अप्रैल 2023 में लॉन्च किया था। तो जिन लोगों ने ऑलरेडी वो वीडियो देखा है, जो शीट यूज कर रहे हैं, उन्हें तो पता ही है क्या है, लेकिन जो शायद आज पहली बार ये वीडियो देख रहे होंगे उनके लिए मैं एक क्विक रिकैप करूंगा कि ETF Shop क्या है और साथ में दे दूंगा उस वीडियो का लिंक जो मैंने शुरू में बनाया था, ताकि आपको डिटेल में समझने में आसानी हो। वैसे बेसिकली जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ 3.0, उसको तो मैं डिटेल में आज ही समझा दूंगा, तो इस वीडियो से आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। लेकिन फिर भी आपको पास्ट में देखना है उसका, you know, जब मैंने एक्चुअल वीडियो लॉन्च किया था एक साल पहले, उसका लिंक मैं आपको जरूर दे दूंगा। उसके बाद मैं बात करूंगा ETF Shop की परफॉर्मेंस की। तो मैं पर्सनली ETF Shop को कर रहा हूं अप्रैल 2023 से। उससे पहले भी मैं ETF की ट्रेडिंग कर रहा था, लेकिन शॉप स्टाइल में मैंने अप्रैल 2023 से स्टार्ट किया था। तो अप्रैल से लेके मार्च 2024 तक एक साल पूरा कंप्लीट हो गया है। तो उसका रिव्यू मैं आज आपको बताऊंगा, उसकी परफॉर्मेंस कैसी रही, क्या हमारे नंबर्स आए, किस तरह का प्रॉफिट आया, किस तरह के परसेंटेजेस आए, वो मैं आज आपको दिखाऊंगा। और उसके बाद आएगा सबसे एक्साइटिंग पार्ट ETF 3.0। तो 3.0 में मैं क्या लेकर आया हूं आप लोगों के फीडबैक के बेसिस पे, आप लोगों के जो डिफरेंट क्वेश्चंस आते हैं उनके आंसर्स फाइंड करते करते मैंने जो नए वर्जन्स निकाले उसके बेसिस पे, और जो मेरा पर्सनल खुद का एक्सपीरियंस रहा उसके बेसिस पे मैंने 3.0 बनाया है। तो ETF की जो शॉप थी वो 1.0 कह लीजिए, उसके बीच में अलग-अलग वर्जन्स आए तो वो 2.0 कंसीडर कर लीजिए। तो ये जो नया वर्जन है 3.0, ताकि किसी को कंफ्यूजन ना हो। और फिर मैं लास्ट में बात करूंगा कुछ कॉमन इश्यूज की जो आपको गूगल शीट यूज करते हुए आते हैं, तो इस शॉप से रिलेटेड और कई सारी और शीट से रिलेटेड भी जो बहुत ही कॉमन इश्यूज हैं और उनके क्या सोल्यूशन है। काफी आसान सोल्यूशन है, बस मैं आपको बताना चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से, ताकि फ्यूचर में आप उन इश्यूज को जब भी फेस करें आप आसानी से अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाए। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले ETF Shop है क्या, उसका एक रिकैप ले लेते हैं। तो ETF Shop basically हमारे पास एक गूगल शीट होती है जिसमें अलग-अलग ETFs listed होते हैं जिनकी डेली वॉल्यूम काफी हाई होती है, ताकि हमें बाय और सेलिंग में दिक्कत ना आए, तो वो लिस्ट बनी होती है। और वो गूगल शीट उन ETFs का ट्रैक करती है करंट मार्केट प्राइस और 20 डे मूविंग एवरेज, और उसके बेसिस पे वो एक रैंकिंग तैयार करती है कि जो 20 डे मूविंग एवरेज के हिसाब से सबसे सस्ता है, वो प्लस में हो सकता है, माइनस में हो सकता है, percentage wise, that is not important, वो सबसे सस्ता होगा कंपेरेटिवली जो भी हमने ETFs अपनी शीट में डाले हुए हैं, और वो सबसे रैंक 1 पे आ जाता है। यानी कि जो सबसे सस्ता है हम उसे खरीद लेते हैं, फिर एक दिन में एक ही खरीदते हैं और अगले दिन फिर जो सस्ता है उसे खरीद लेते हैं। तो ऐसे करके हम सारे ETFs खरीदते हुए चलते हैं जो जो शीट हमें रेकमेंड करती है।
और जब उसमें प्रॉफिट टारगेट आता है तो हम उसे बेचते हुए चलते हैं और एक ETF बेचते हैं एक दिन में। और ये सब करने में हार्डली फाइव मिनट्स लगते हैं। मुझे तो फाइव मिनट से भी काफी कम लगते हैं, लेकिन जो नया नया स्टार्ट करते हैं थोड़े से ज्यादा लगेंगे, लेकिन धीरे धीरे आपकी ऐसी प्रैक्टिस बन जाएगी कि फाइव मिनट से भी काफी कम आपको डेली बेसिस पे देना पड़ेगा। तो उस हिसाब से एक ये जो बिजनेस हम सेटअप करते हैं, पाँच मिनट से भी कम दिन में देके हम किस तरह का प्रॉफिट जनरेट कर पाए हैं इस स्ट्रेटेजी से, आइए अब वो देखते हैं कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी रही फाइनेंशियल ईयर 2023 और 24 में। तो ये स्क्रीनशॉट लिया है मैंने अपनी शीट से जिसमें मैं अपनी ETF Shop चलाता हूँ, और जो लोग मेरी शीट ऑलरेडी यूज करते हैं उन्हें पता होगा ये कहाँ पे होता है, सोल्ड वाली शीट में होता है, बिका हुआ माल शीट में। तो वहाँ पे एक टेबल बन के आता है जिसमें हमें मंथली परफॉर्मेंस दिखती है कि हमने किस मंथ में कितना प्रॉफिट कमाया, परसेंटेज वाइज वो प्रॉफिट कितना था जो भी हमने अमाउंट इन्वेस्ट किया, तो उसकी समरी यहाँ पे मैंने आपको दिखा दी है। तो अप्रैल 2023 में स्टार्ट किया था और मार्च 2024 तक फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट हो गया, लेकिन क्योंकि मैं वीडियो अप्रैल में बना रहा हूँ और शीट ऑलरेडी चली रही है तो अप्रैल का भी प्रॉफिट यहाँ पे आया है, तो वो भी मैंने कैप्चर कर लिया स्क्रीनशॉट में। तो ओवरऑल अभी तक हमने one lakh forty seven thousand बनाया है और मैंने मैक्स कैपिटल कितना यूज किया था, सेवन लाख सिक्सटीन थाउजेंड। तो अब आप देखेंगे कि नवंबर 2023 में मेरा मैक्स कैपिटल यूज हुआ था, लेकिन उसके बाद क्योंकि काफी सेलिंग्स आई तो मेरा मैक्स कैपिटल उतना दोबारा गया ही नहीं। तो कई लोग सोचेंगे कि हे मैक्स कैपिटल इतना हुआ है, आपका परफॉर्मेंस तो 23.42% ही हुआ। कई सारे लोगों के अलग-अलग विचार होते हैं। तो मेरा पर्सनली विचार क्या है कि अगर कोई स्ट्रैटेजी कोई बिजनेस में कर रहा हूँ, ये एक बिजनेस की तरह है मेरे लिए, एक शॉप है जो मेरे को you know regularly monthlyincome कमा के दे रही है, तो कोई बिजनेस मैं कर रहा हूं तो मैं इसे बिजनेसेस से कंपेयर करूंगा। और सबसे अच्छा कंपैरिजन मुझे मिला शार्क टैंक पे। तो अगर आप लोगों ने शार्क टैंक नहीं देखा है, और ये शार्क टैंक का प्रमोशन नहीं है, सिर्फ शार्क टैंक रिलेट मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि काफी रेलेवेंट चीज है। तो शार्क टैंक पर आपको दिखेंगे कि बिजनेसेस लोग कैसे कर रहे हैं, क्या क्या चीजों के कर रहे हैं और उनके रिजल्ट्स कैसे हैं, वो कितना प्रॉफिट कमा रहे हैं। और वहां जाके आप जब परसेंटेज उनकी सुनेंगे और फिर इस परसेंटेज को देखेंगे, आपको अपने आप आंसर मिल जाएगा कि ये परफॉर्मेंस अच्छा है या बुरा है। तो मेरी नजर में बहुत ही ऑसम परफॉर्मेंस है, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि अगर ये स्ट्रैटेजी मुझे 15% प्लस देती है साल का तो मैं संतुष्ट हूं, और इसने मुझे दिया है 23% से भी ऊपर। तो मेरे लिए तो ये अमेजिंग परफॉर्मेंस रहा है और इसी वजह से मैं 3.0 लेकर आया हूं, क्योंकि जिन लोगों ने भी इसे यूज किया है उन्होंने मुझे बहुत पॉजिटिव फीडबैक दिया, उनको प्रॉफिट्स आए हैं, तो उन्हीं के लिए मैंने ये इंप्रूवमेंट्स किए हैं जो मेरे एक्सपीरियंस से और जो फीडबैक से मुझे मिले हैं। तो उसके लिए जो शीट बनाई है वो मैं थोड़ी देर में आपसे शेयर करूंगा। तो परफॉर्मेंस ऑसम रही है, लेकिन इस परफॉर्मेंस के पीछे जिस मास्टरमाइंड का हाथ है, अगर उसे मैं thank you ना करूं तो मेरे को खुशी नहीं मिलती। तो इसके पीछे हैं हमारे गुरुजी महेश चंद्र कौशिक सर। तो उनके वीडियो को देखकर मैंने काफ़ी कुछ सीखा है। ये वाली स्ट्रैटेजी भी मैंने उनसे सीखी थी, छोटे मोटे अपने एनहांसमेंट किए जिससे you know मेरी शॉप अच्छी चल रही है, कई सारे लोगों की शॉप अच्छी चल रही है, उन्हें अपनी शॉप को ट्रैक करना आसान हो गया मेरी गूगल शीट यूज करके। लेकिन इसके पीछे की सफलता का पूरा पूरा श्रेय मैं महेश कौशिक सर को देना चाहूंगा। तो एक बार और धन्यवाद महेश सर कि आप हमें ऐसी ऐसी अमेजिंग स्ट्रैटेजी सिखाते रहते हैं जिससे हम स्टॉक मार्केट में प्रॉफिटेबली सस्टेन कर पा रहे हैं। तो thank you very much sir. तो आइए अब बात करते हैं ETF 3.0 क्या है नया जो ETF 3.0 में है। तो ऐसा नहीं है कि फंडामेंटली बहुत कुछ बदल गया है, लेकिन काफी सारे इंप्रूवमेंट्स मैंने किए हैं जो पिछला ETF Shop का वर्जन था और जो 3.0 में है।
तो आइए बताता हूँ एक एक करके क्या है वो। तो सबसे पहले मैंने डाल दिया है कैपिटल मैनेजमेंट वाली एक शीट। तो पहले मैं आपको शीट भी दिखाता हुआ चलता हूँ और साथ साथ में समझाते हुए चलूंगा। तो ये है वो ETF shop 3.0 with LIFO. Sheet का स्ट्रक्चर सेम है, आपको स्ट्रेटेजी शीट मिलेगी जहां पे सारी डिटेल्स हैं, जहां पे डिस्क्लेमर भी है कि ये शीट आप अपने एजुकेशनल पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं। कोई भी प्रॉफिट या लॉस होता है उसके लिए आप ही जिम्मेदार हैं। प्रॉफिट है आपका है, लॉस है आपका है। मैं कोई गारंटी नहीं दे रहा हूं यहाँ पे और ना ही मैं कोई रिकमेंडेशन यहाँ पे दे रहा हूँ। ये शीट में से ऑटोमेटिकली रिकमेंडेशन निकल के आते हैं और उसको आप अपने डिस्क्रिप्शन पे बाय कर सकते हैं। ओके, तो सारे डिटेल्स की कैसे कैसे ये शीट फंक्शन करती है उसका समरी मैंने यहाँ पे बताया है, वीडियो में मैंने डिटेल में बताया, तो वीडियो आप जाके वहां चेक कर सकते हैं, पिछला वाला वीडियो। ओरिजिनल शीट का लिंक, तो जो लोग इस शीट को परचेज करेंगे उनको फ्यूचर में ओरिजिनल शीट के लिंक की जरूरत पड़ेगी, थोड़ी देर में मैं उसे कवर करूंगा कि क्यों। तो ये स्ट्रैटेजी शीट में आपको ओरिजिनल शीट का लिंक मिल जाता है, यानी कि अगर मैं फ्यूचर में कोई अपडेट करता हूं तो ओरिजिनल शीट में वो अपडेट होते हैं, तो वो अपडेट आपकी शीट में आ जाए उसके लिए आपको ओरिजिनल शीट से कॉपी करना पड़ता है। पूरी की पूरी शीट कॉपी कीजिए, अपना डेटा ट्रांसफर कीजिए। उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया जो मैं अभी कॉमन इश्यूज में शेयर भी करूंगा, तो उसके लिए यहाँ पे ओरिजिनल शीट आपको मिल जाएगी। उसके नीचे देखिए मास्टर ETF शीट लिंक, ये है एक नया कॉन्सेप्ट जो मैंने यहाँ पे ऐड किया है। काफी मेहनत के बाद, काफी इसमें बैकएंड में काफी काम लगा है और ये रेगुलरली मुझे अपडेट भी करनी पड़ती है, तो वो आपको एक्सेस मिलेगा उसका। क्या है वो शीट मैं अभी थोड़ी देर में दिखाऊंगा आपको। तो आ जाते हैं कैपिटल मैनेजमेंट में। तो कैपिटल मैनेजमेंट बेसिकली ये है कि हम कितना पैसा स्ट्रेटेजी में डाल रहे हैं, वो you know हम अलग-अलग स्टेजेस में डाल सकते हैं। शुरुआत हम करते हैं फॉर एग्जांपल 5 लाख के कैपिटल से, तो उस कैपिटल को हमें यहाँ पे डाल देना है कि ओके टेंथ अप्रैल को मैंने 5 लाख का कैपिटल डाला। ये येलो कलर में मैंने मार्क किया है जहां पे आप अपडेट करना है, जहां येलो कलर नहीं है इस शीट में वहां पे आपको कुछ अपडेट नहीं करना है। ठीक है, तो लेफ्ट हैंड साइड में हो गया टोटल अमाउंट एडेड, ये निकाल रहा है कि आपने कितना अमाउंट ऐड किया, मतलब आप जो भी अपने बैंक से अपने ब्रोकर में डिपॉजिट कर रहे हैं वो अमाउंट ऐड करना है, यहाँ पे डाल देना है कि मैं इस शीट के लिए इतना अमाउंट ऐड कर रहा हूं। और टोटल अमाउंट विड्रॉन, ये वाला फीचर मेरी किसी भी पुरानी शीट में नहीं था, ये नया फीचर है। तो बेसिकली होता क्या है, अब ये एक शॉप की तरह है, तो शॉप से जो प्रॉफिट आते हैं अगर हम उसे अपने मंथली खर्चे में यूज कर रहे हैं या फिर या उन प्रॉफिट्स को किसी और जगह इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो उसको आप इस स्ट्रेटेजी से विड्रॉ कर रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके विड्रॉल्स भी ट्रैक हों और जैसे ही आप कुछ विड्रॉ करें वो आपके इन्वेस्टमेंट कैपिटल से भी हट जाए, यानी कि जो आपने ऐड किया है, जो प्रॉफिट कमाया है और जो विड्रॉल कर लिया, सब प्लस माइनस होके उतना ही बचे जो आपका अभी भी कैपिटल लगा हुआ है और लगाने के लिए आपने रखा हुआ है। तो उसके लिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली कैलकुलेशंस होंगे। तो वही है capital management. Total amount added ये ट्रैक होगा, प्लस ग्रोथ अमाउंट, तो जब आप सेल करते हैं आपके प्रॉफिट्स बनते हैं, उसमें से मैंने शीट में फीचर दिया है कि आप ब्रोकरेज माइनस कर लीजिए, एसटीसीजी यानी कि short term capital gain tax जो लगता है वो माइनस कर लीजिए। उसके बाद जो प्रॉफिट अमाउंट बचता है उस, उसमें से आप डिविडेंड भी माइनस कर सकते हैं जो आप अपने खर्चे पानी के लिए निकालना चाहते हैं, वो भी ट्रैक होगा शीट में। उसके बाद जो फाइनल अमाउंट बचता है ये सब माइनस करने के बाद, वो है आपका ग्रोथ अमाउंट, यानी कि आप वापस उसे स्ट्रेटेजी में इन्वेस्ट कर रहे हैं ताकि आप ग्रो कर सके अपना कैपिटल और कंपाउंडिंग इफेक्ट का फायदा उठा सके।
ठीक है, तो वो हो गया ग्रोथ अमाउंट और माइनस टोटल अमाउंट विड्रॉन। अगर आप बीच में विड्रॉल करते हैं उसका ट्रैक भी आप इस शीट में रख सकते हैं कि मैंने इस तारीख को इतना अमाउंट विड्रॉ किया। ठीक है, तो जो ऐड करेंगे वो यहाँ पे डालना है, जो विड्रॉ करेंगे वो यहाँ पे डालना है विड्रॉन वाले सेक्शन में डेट के और अमाउंट के साथ। तो ये हो गया पहला फीचर। तो total amount added plus growth amount minus total amount withdrawn. तो जो हमने इनिशियली ऐड किया और जो ग्रोथ अमाउंट से हमारा कैपिटल बढ़ा और उसमें से जो हमने निकाल लिया, ये सब प्लस माइनस करने के बाद जो अमाउंट बचता है वो है हमारा इन्वेस्टमेंट कैपिटल। ठीक है, और उसी को हमारी शीट यहाँ यूज करती है खरीदा हुआ माल में इन्वेस्टमेंट कैपिटल। ठीक है, तो फाइव लाख आ रहा है यहाँ पे क्योंकि मैंने यहाँ कैपिटल मैनेजमेंट में फाइव लाख किया। अगर मैं इसे सिक्स लाख कर देता हूँ यहाँ पे कि मैं सिक्स लाख से स्टार्ट करना चाहता हूँ, यहाँ सिक्स लाख डाला, खरीदा हुआ माल में ऑटोमेटिकली सिक्स लाख हो जाएगा। प्लस जो भी प्रॉफिट्स बुक होंगे जो बिका हुआ माल में ट्रैक होते हैं, जब मैं कुछ बेचता हूं तो यहाँ पे उसकी एंट्री होती है, तो वो यहाँ पे ट्रैक होता है। तो जो ग्रोथ अमाउंट है यहाँ पे शीट को पता है कि मैंने टोटल ग्रोथ अमाउंट मेरा कितना हो गया, वो कैपिटल मैनेजमेंट में ऑटोमेटिकली ऐड हो जाता है। वो सारे फॉर्मूलाज मैंने लगा रखे हैं। ऑलराइट, तो ये कैपिटल मैनेजमेंट वाला नया फीचर हो गया। नेक्स्ट है शॉपिंग लिस्ट। तो इसमें क्या चेंजेस हुए हैं? प्राइमरी ईटीएफ लिस्ट मैंने आपको दी है, उसमें क्या है, all ETFs are from different underlying assets. तो ये बड़ा क्वेश्चन था लोगों के पास जो पिछले ईटीएफ शॉप थी, उसमें हम जो अंडरलाइंग एसेट यूज करते थे उसमें से एक ही अंडरलाइंग के कई सारे ईटीएफ्स रखते थे, लाइक निफ्टी फिफ्टी के मल्टीपल ईटीएफ्स थे, बैंक निफ्टी के मल्टीपल ईटीएफ्स थे, गोल्ड और सिल्वर के मल्टीपल ईटीएफ्स थे। तो कई लोग कंफ्यूज हो जाते थे और you know उनका ओवर एक्सपोजर भी हो जाता था पर्टिकुलर अंडरलाइंग एसेट में कि वो ज्यादा खरीद लेते थे और फिर वो कंफ्यूज भी हो जाते थे कौन सा खरीदना है, कौन सा कब एवरेज में यूज करना है। तो वो मैंने कंफ्यूजन एलिमिनेट कर दिया है, प्लस मैंने इसमें डाइवर्सिफिकेशन की पावर ऐड कर दिया है ये करके। तो जो अब ईटीएफ्स हैं हमारी ईटीएफ लिस्ट में वो सभी डिफरेंट अंडरलाइंग एसेट से हैं, कोई रिपीटेशन नहीं है। ठीक है, तो आप यहाँ पे जाके देखेंगे हर कोई अलग-अलग उससे है। तो total 39 ETFs from 39 different underlying assets. तो इससे बेटर डाइवर्सिफिकेशन, हम अलग-अलग इंडेक्सेस में अलग-अलग टाइप के ईटीएफ के जो अंडरलाइंग एसेट होते हैं उसमें इन्वेस्ट कर पाएंगे। नेक्स्ट बेनिफिट यह है कि कोई भी ओवरलैपिंग ईटीएफ नहीं है इस शीट में, अब हर एक अंडरलाइंग से एक ही ईटीएफ है। तो इसके कारण क्या होगा, हमारा जो एक्सपोजर है किसी भी एक पर्टिकुलर अंडरलाइंग में, यानी कि निफ्टी फिफ्टी, बैंक निफ्टी, गोल्ड में बहुत ज्यादा नहीं होगा, क्योंकि कई बार क्या होता है जो अंडरलाइंग एसेट गिरा हुआ होता है, सपोज गोल्ड गिरा हुआ है तो शीट आपको गोल्ड सजेस्ट करेगी बाय करने के लिए, अगले दिन फिर से गोल्ड सजेस्ट करेगी, हो सकता है तीसरे दिन फिर से गोल्ड सजेस्ट कर दे। इससे क्या होगा, आपका जो गोल्ड में एक्सपोजर है वो ज्यादा हो जाएगा वर्सेस और जो आप बाय कर सकते थे you know और अंडरलाइंग एसेट्स वो नहीं कर पाएंगे। तो डाइवर्सिफिकेशन नहीं आता और एक ही जगह आपका ज्यादा फोकस चला जाता, ज्यादा इन्वेस्टमेंट चला जाता, और जब तक वो वाला पर्टिकुलर अंडरलाइंग एसेट बढ़ता नहीं आपका प्रॉफिट जल्दी से निकलता नहीं। तो इसकी वजह से ये वाला मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट किया है कि सारे ईटीएफ्स अलग-अलग अंडरलाइंग एसेट से लिए हैं।
तो ये हो गया हमारा प्राइमरी लिस्ट। अब दूसरा है मास्टर ETF लिस्ट। इसको मैंने बनाया है एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो इसमें क्या मिलेगा, This sheet will act as a backup to pick working ETF codes. अब कई बार क्या होता है हमारी शीट में, मैंने एक फेक एग्जांपल भी यहाँ प्लांट किया है ताकि मैं समझा सकूँ होता क्या है। तो कई बार you know AMCs अपने कोड्स चेंज कर देते हैं या फिर गूगल फाइनेंस किसी पर्टिकुलर ETF का डेटा नहीं पुल कर पाता है जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं है। You know code change होंगे तो वो हम कोड जब तक यहाँ अपडेट नहीं करेंगे शीट नहीं डेटा पुल करेगी। अगर गूगल फाइनेंस से डेटा नहीं आ रहा है, यहाँ एरर आ रहा है, तो शीट कुछ नहीं कर सकती। तो ऐसे में क्या होता है, सपोज मैंने जो ये एग्जाम्पल लिया है निफ्टी हंड्रेड ईएसजी सेक्टर का जो ये ETF है, सपोज इसका कोड ये होता और शीट इसका डेटा नहीं दिखा रही, तो जहां भी डेटा नहीं पुल हो रहा है वहां एनए या वैल्यू एरर आ जाता है और ये वाला ETF इस लिस्ट में पार्टिसिपेट नहीं करता है, मतलब हम इसे खरीद नहीं पाएंगे जब तक ये फिक्स नहीं होता है। तो मास्टर ETF शीट जो है वो इसका सोल्यूशन है। कैसे? तो मास्टर ETF शीट का लिंक मैंने आपको यहीं दे दिया है, इसको आपको खोलना है, ओके, और ये सीधा आपको ले जाएगा फिल्टर्ड लिस्ट फॉर शॉप्स। ये एक शीट है जो लाइव मैं अपने एंड पे अपडेट करूंगा, you know maybe on quarterly basis, क्योंकि ETFs नए नए लॉन्च होते रहते हैं, कई बार कोड्स चेंज होते रहते हैं, तो वो मैं अपने एंड से अपडेट करूंगा। इसका आपको व्यू ओनली एक्सेस मिलेगा इस लिंक के थ्रू। इसकी कॉपी आपको बनाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये लाइव शीट है और इसको यूज करना बहुत आसान है। तो ये जो आपको पर्पल कलर में लेफ्ट साइड में दिख रहा है, बेसिकली यहीं पे आपको फोकस करना है, बाकी सब सब जगह कैलकुलेशंस हो रहे हैं जो आपके लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन अगर you know कुछ लोग होते हैं जो शीट को ज्यादा समझना चाहते हैं उनके लिए मैंने ये डेटा दिखा दिया ट्रांसपेरेंसी के लिए, लेकिन एंड रिजल्ट आपको यहीं देखना है लेफ्ट साइड में। तो 121 ETFs यहाँ पे आ रहे हैं, सारे अंडरलाइंग एसेट्स से जो भी वर्किंग ETFs हैं, मतलब जिनका डेटा सही आ रहा है, गूगल शीट जिनका डेटा पुल कर रहा है, ऑटोमेटिकली फिल्टर होके वो यहाँ पे आ जाएंगे। तो अब वापस आते हैं हमारे एग्जाम्पल पे कि हमें ये वाला ETF नहीं चल रहा था, तो आपको क्या करना है, ये पर्टिकुलर अंडरलाइंग एसेट को खोजना है। इसे कॉपी कीजिए यहाँ से, इस शीट में जाके कंट्रोल एफ और यहाँ पेस्ट कीजिए। ये आपको इस वाले सेक्शन में देखना है कि ओके यहाँ पे ये है इसका कोड, तो जो भी कोड यहाँ आएगा वो वर्किंग कोड है, मतलब वो लास्ट रिसेंटली अपडेट हुआ है, वो मैंने पुल किया है कि जो भी लास्ट ट्रेडिंग टाइम था उसमें अपडेट हुआ होना चाहिए वो, ऐसा नहीं कि बहुत पुराना डेटा हो यहाँ पे। दूसरा, इसकी जो मेन वैल्यूज हमें चाहिए होती है ट्वेंटी डीएमए और लास्ट ट्रेडिंग प्राइस, वो पुल हो रही होनी चाहिए, तो उसके बेसिस पे ये यहाँ पे दिखाता है। तो जिन सबकी नहीं हो रही है, जैसे आप देखेंगे यहाँ पे 169 ETFs हैं यहाँ पे, लेकिन उसमें से सिर्फ क्वालिफाई हुए 121 ETFs। तो अब मुझे सिर्फ यहाँ प्रॉब्लम सॉल्व करनी है कि ये वाला पर्टिकुलर अंडरलाइंग एसेट मुझे दिख गया, उसका ये वर्किंग कोड है, यहाँ से कॉपी करना है अपनी शीट में जाके right click, paste special, values only, हमेशा याद रखिएगा वैल्यूज ओनली करके ही पेस्ट करना है, सीधा डायरेक्टली पेस्ट करेंगे तो फॉर्मूला वगैरह फॉर्मेटिंग वगैरह सब गड़बड़ हो जाता है, तो वैल्यूज ओनली करके ही ऐसे पेस्ट करना है। अब देखिए पेस्ट करते ही ये डेटा पुल करने लगा क्योंकि एक वर्किंग ETF कोड है। तो मास्टर ETF शीट से आप इस तरह से वर्किंग ETF कोड किसी भी अंडरलाइंग एसेट का पुल कर सकते हैं।
बहुत ही आसानी से। तो वो जो शीट है master ETF sheet has all the ETFs from all equity based underlying asset. तो जो भी नॉन इक्विटी ETFs हैं वो मैंने वहाँ से हटा दिए हैं। और वो सॉर्टेड कैसे हैं, पहले वो अंडरलाइंग एसेट से सॉर्टेड हैं और फिर वॉल्यूम से सॉर्टेड हैं। एक बार फिर से शीट में आपको दिखाता हूं। तो यहाँ पे देखिए सॉर्टिंग कैसे हुई है। सबसे पहले अंडरलाइंग एसेट के हिसाब से, तो इस अंडरलाइंग एसेट का एक ही ETF एग्जिस्ट करता है जो वर्किंग ETF कोड है। सीपीएससी का तो एक ही है अभी, और कोई है ही नहीं। गोल्ड के इतने सारे हैं, तो इनमें सबसे टॉप वॉल्यूम जो है वो सबसे ऊपर आ रहा है। गोल्ड भी जिसमें कि 70 लाख का वॉल्यूम है, उस पर टाटा गोल्ड है उसके बाद जिसमें 23 लाख का वॉल्यूम है। तो उस तरह से वो सॉर्टिंग धीरे धीरे कम हो रही है, जिसमें वॉल्यूम सबसे कम है वो गोल्ड वाला सबसे नीचे आ रहा है। फिर नेक्स्ट आ गया, ये अल्फाबेटिकली यहाँ पे आ रहे हैं और उसके बाद वॉल्यूम के बेसिस पे आ रहे हैं, ताकि जब आपको गोल्ड वाला पिक करना हो जो भी आपकी शीट में नहीं है उसके अलावा दूसरा जो पिक करें उसको वॉल्यूम के आधार पे आप पिक कर सकें। जिसमें हाईएस्ट वॉल्यूम है वो लेंगे तो आपको बाइंग और सेलिंग में दिक्कत नहीं होगी। तो ये हो गई मास्टर शीट। अब वापस चलते हैं हमारी ETF shop 3.0 sheet में। बाकी की फंक्शनिंग जो ये रैंकिंग निकालती है और कैसे सजेस्ट करती है कि कौन सा टॉप रैंक पे आएगा, वो सारी फंक्शनिंग पहले जैसी ही है। जो भी 20 डीएमए के हिसाब से सबसे सस्ता है वो टॉप में आ जाता है रैंक 1 पे और उसे हम पहले दिन बाय करते हैं। ठीक है, एक दिन में एक ETF बाय किया, that's it. So for example मैं आपको यहाँ करके दिखाता हूँ, जैसे कि खरीदा हुआ माल शीट में जो भी टॉप रैंक में होगा ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाता है, ताकि मैंने इस तरह से बनाया आप सीधा कॉपी पेस्ट कर सकें। तो ये यहाँ से यहाँ कॉपी करना है और सजेस्टेड क्वांटिटी को भी मैंने यहाँ मूव कर दिया है ताकि यहाँ पे कॉलम्स कम हो जाए और ऊपर ही हमें दिख जाए कि हमें कितनी क्वांटिटी बाय करनी है। ठीक है, तो यहाँ से आप कॉपी करेंगे और बाय जब आपने सक्सेसफुली कर लिया तब आपको यहाँ पे right click, paste special, values only या फिर शॉर्टकट कंट्रोल शिफ्ट वी। ये करने के बाद इसकी डेटा एंट्री हो गई। हाँ, इसमें आपको एक्चुअल बाय क्या हुआ जब आपने अपने ब्रोकर में किया वो अमाउंट यहाँ अपडेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये तो लास्ट ट्रेडिंग प्राइस दिखा रहा है, जरूरी नहीं है कि आपको इसी प्राइस पे बाय कर पाए, ऊपर नीचे हो सकता है, तो वो प्राइस आपको अपडेट करना है। क्वांटिटी भी अगर आपने कम ज्यादा बाय करी है तो वो अपडेट करना है, लेकिन आपको सिर्फ ये येलो सेक्शन के नीचे ही अपडेट करना है। बाकी ये जो राइट हैंड साइड में है सब कुछ फॉर्मूला से आ रहा है। तो अगर यहाँ मैं कुछ अपडेट करने की कोशिश करूंगा और एंटर दबाते ही, ठीक है, तो यहाँ आपको छेड़छाड़ नहीं करनी है जो येलो के नीचे नहीं है। ठीक है, येलो के नीचे ही एडिटेबल सेक्शन है। और यहाँ मैंने कुछ और चीजें कर दी हैं। यहाँ मैंने बाय डेट में बता दिया कि आपको किस फॉर्मेट में डेट डालनी है, D D slash M M slash Y Y Y Y. इसका डिस्प्ले फॉर्मेट मैंने अलग रखा है क्योंकि ये देखने में आसान रहता है, मंथ यहाँ पता चल जाता है। लेकिन बैकएंड में जब आपको डेट डालनी है, सपोज आज की डेट मुझे डालनी है थर्टीन्थ अप्रैल 2024, इस फॉर्मेट में मैं डालूंगा, एंटर करूंगा तो ये ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई कर लेगा कि सही डेट है। लेकिन अगर मैं गलत फॉर्मेट डालता हूँ 13.04.2024, ये मुझे एक वैलिडेशन एरर दे देगा। तो एक नया फीचर मैंने डाला है कि अगर आप गलत फॉर्मेट में डेट डाल रहे हैं तो शीट आपको प्रॉम्प्ट करेगी और नहीं डालने देगी आपको। देखिए वो एंट्री नहीं हुई क्योंकि हमने वैलिडेशन लगा रखा है यहाँ पे। ओके, उसके अलावा नया फीचर क्या है, Minimum profit target by amount और प्रॉफिट टारगेट बाय परसेंटेज। तो पिछली शीट में आपने परसेंटेज के बेसिस पे देखा था कि हम एक परसेंटेज सेट करते हैं कि मुझे फाइव परसेंट पे बेचना है, सिक्स परसेंट पे बेचना है, और उसके हिसाब से वो LIFO टारगेट हमें बता देता है कि इतने प्राइस पे आपको सेल करना है। लेकिन मेरे पर्सनल ऑब्जर्वेशन में मैं क्या करता हूं, मैं अपनी पर्सनल शीट में मैं अमाउंट वाइज देखता हूं। तो मुझे मिनिमम 500 का अगर प्रॉफिट चाहिए तो 500 का जो भी ETF प्रॉफिट दे रहा है मैं उसे सेल कर देता हूं। अभी मेरा कैपिटल बढ़ गया तो मैंने वो अमाउंट 700 का प्रॉफिट का कर दिया है, तो 700 जिस ETF में आता है तो मैं बेच देता हूं, इररिस्पेक्टिव उसका परसेंटेज क्या है, क्योंकि मुझे अमाउंट पे ज्यादा प्यार है, परसेंटेज मुझे इतना फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो वही फीचर मैंने यहाँ शीट में भी दे दिया है क्योंकि पर्सनली मुझे अच्छा लगा तो मैंने दे दिया, लेकिन वो मैंने ऑप्शनली दिया है, आप वो चाहें या फिर आप कन्वेंशनली अगर परसेंटेज बेसिस पे यूज करना चाहते हैं वैसे कर सकते हैं। तो क्या करना है आपको यहाँ पे, अगर आप ये डालते हैं 500, देखिए यहाँ पे डालने के बाद आपको ये वाला एक सेक्शन दिखेगा, आ, ये वाला column, LIFO target price by minimum profit amount. ठीक है, तो शीट को स्मार्टली पता है कि आपने यहाँ पे कोई वैल्यू डाली है कि आप इतने पे बुक करना चाहते हैं, तो उसके हिसाब से वो आपको बता रहा है कि इस प्राइस पे अगर आप सेल करेंगे तो इतना अमाउंट का प्रॉफिट आपको हो जाएगा। ठीक है, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपको टारगेट प्राइस मिल रहा है। लेकिन अगर आप इससे नहीं करना चाहते हैं, इसको डिलीट कर दीजिए और सिंपली परसेंटेज वाइज रखिए कि फाइव परसेंट, सिक्स परसेंट जो भी आपको करना है, और ये आप डायनेमिकली चेंज कर सकते हैं, फोर परसेंट कभी बढ़ा के सिक्स परसेंट कभी seven percent, it's up to you. तो जो भी मिनिमम सिक्स परसेंट मीट कर रहा होगा, ठीक है, अब वो वाला ये वाला कॉलम का वैल्यूज गायब हो गई क्योंकि मैंने वो डिलीट कर दिया है। अगर आप दोनों रखते हैं तो दोनों आपको कॉलम में वैल्यूज दिखेंगी, लेकिन आप अपने आप को कंफ्यूज मत कीजिए, आपको एक ही रखना है, या तो अमाउंट वाइज कीजिए या परसेंटेज वाइज कीजिए, जो भी आपको ज्यादा सेंसिबल लगता है। ठीक है, तो आप परसेंटेज वाइज करेंगे तो ये परसेंटेज के हिसाब से लिखा रहा है कि ओके आपने इतने में बाय किया था, इसका सिक्स परसेंट प्रॉफिट इतने प्राइस पे आएगा, यानी कि आप इस प्राइस पे जब सेल करेंगे तो सिक्स परसेंट का प्रॉफिट कमा रहे होंगे। तो कई लोग जीटीटी ऑर्डर्स बनाना चाहते हैं, उनके लिए ये फीचर है कि आप ऑलरेडी एडवांस में आपको पता होगा कि इस प्राइस पे आपको सिक्स परसेंट मिलने वाला है, तो जीटीटी ऑर्डर बना के रख दीजिए, जिस भी दिन सिक्स परसेंट आएगा आप बेच लेंगे। लेकिन पर्सनली मैं जीटीटी ऑर्डर्स नहीं बनाता, क्योंकि मैं क्या करता हूँ, शॉप के लिए मैंने फिक्स कर रखे हैं कि दिन के मुझे पाँच मिनट निकालने हैं, मैं शीट को खोलता हूँ जब भी मुझे फ्री टाइम मिलता है। पहले मैं एक फिक्स टाइम पे करता था, लेकिन क्योंकि टाइम you know manage करना एक फिक्स टाइम मुश्किल हो रहा था, तो मैंने अगर मॉर्निंग में मुझे टाइम मिल जाता है तो मॉर्निंग में करता हूँ, आफ्टरनून में मिलता है, या फिर towards the closing of the day, जिस भी वक्त मुझे मिलता है मैं शीट को खोलता हूँ, देखता हूँ कि क्या सेलिंग आ रही है, पहले उसको सेल कर लेता हूँ और उसके बाद देखता हूँ कि क्या बाइंग आ रही है, उसको बाय कर लेता हूँ, शीट में एंट्री करता हूँ और डन। ठीक है, तो एक दिन में एक ही बाय, एक दिन में एक ही सेल करता हूँ। ऑलराइट, तो यहाँ पे ये एक नया फीचर मैंने दिया है आपको। अगर आप दोनों डालेंगे, यहाँ पे से आपने 500 भी डाल दिया और ये 6% भी डाल दिया, तो शीट में ये फीचर है कि जब किसी का टारगेट मीट होता है शीट में, तो वो ग्रीन में हाईलाइट हो जाता है। एक बार में एक ही हाईलाइट होगा ताकि आप उसे बेच लें। अगर दूसरा भी कोई टारगेट मीट कर रहा है वो कल के लिए है, तो एक दिन में आपको एक से ज्यादा देखने की जरूरत नहीं है, इसलिए एक दिन में एक ही हाईलाइट मैंने किया है। तो ये वाला मीट कर रहा है फाइव हंड्रेड रुपीज के हिसाब से टारगेट। देखिए यहाँ सिक्स परसेंट नहीं आया LIFO गेन में, लेकिन फिर भी ये दिखा रहा है क्योंकि इसमें LIFO गेन अमाउंट 500 से ऊपर है। तो अगर आप अमाउंट भी डालेंगे, परसेंटेज भी डालेंगे, जो कि आपको नहीं करना है, लेकिन गलती से आपने ऐसा किया तो अमाउंट को वो प्रेफरेंस देगा, पहले अमाउंट के हिसाब से सारी कैलकुलेशन होंगी। लेकिन अगर आपको अमाउंट के हिसाब से नहीं करना, यहाँ से सिंपली सी थ्री में से टॉप में जहाँ 500 है वहां से डिलीट कर दीजिए। अब वो सिंपल परसेंटेज के हिसाब से शीट को देखेगा। ठीक है, अब ये देख रहा है कि सिक्स परसेंट किसमें आया है। यहाँ पे थोड़ा सा कुछ एरर है। ओके, वीडियो बनाते बनाते एक एरर को मैंने फाइंड किया, मैंने रिजॉल्व कर दिया। तो सिंपल है, अमाउंट डाला होगा तो वो अमाउंट को देखेगा पहले, और अगर अमाउंट नहीं होगा और सिर्फ परसेंटेज होगा तो वो परसेंटेज के हिसाब से देखेगा। इस तरह से शीट को मैंने डिजाइन किया है। ये हो गया, यहाँ पे ग्रीन कलर कैसे आएगा। अब जो सेल के लिए एलिजिबल होगा उसके लिए मैंने एक नया फीचर डाला है ताकि आप आराम से कॉपी पेस्ट करके खरीदा हुआ माल शीट से बिका हुआ माल शीट में एंट्री कर पाए। तो I T Bs eligible है सेलिंग के लिए, तो इस शीट में यहाँ पे टॉप में मैंने LIFO सेल ये दे दिया है, बाय डेट से लेके invested amount on this date पूरा दे दिया। तो यहाँ से लेके आपको यहाँ तक कॉपी करना है, ये सब कुछ ऑटोमेटिकली पॉपुलेट होगा, आपको यहाँ कुछ नहीं करना है। अगर कुछ एलिजिबल नहीं होगा सेलिंग के लिए ये ब्लैंक आएगा। अगर कुछ एलिजिबल होगा, जो भी टॉप अमाउंट के साथ एलिजिबल होगा, जिसमें सबसे ज्यादा अमाउंट का प्रॉफिट आ रहा होगा, वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक कॉपी कीजिए, बिका हुआ माल में जाइए और यहाँ पे आपको बाय डेट के नीचे राइट क्लिक करिए, पेस्ट स्पेशल वैल्यूज ओनली। ठीक है, ये सब पेस्ट हो जाएगा। हाँ, सिर्फ सेल प्राइस पेस्ट नहीं होगा क्योंकि कितने पे आपने सेल किया वो शीट में डालना पॉसिबल नहीं है। सीएमपी में डाल देता वैसे कि करंट मार्केट प्राइस है, लेकिन उससे कई लोग हो सकता है इस एंट्री को पूरी तरह कंप्लीट नहीं करते, इसलिए मैंने यहाँ पे इसे ब्लैंक छोड़ दिया। तो जिस भी प्राइस पे आपने सेल किया है उसको आपको यहाँ डाल देना है। सपोज मैंने थर्टी एट रुपीज पे इसे सेल किया, वो डालते ही शीट बाकी कैलकुलेशन कर लेगी कि आपका प्रॉफिट अमाउंट कितना है, परसेंटेज कितना है। ब्रोकरेज आपको मैनुअली डालना है क्योंकि अलग-अलग ब्रोकर्स अलग-अलग ब्रोकरेज रखते हैं, कई ब्रोकर्स में अलग-अलग प्लान होते हैं, तो एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट बनाना पॉसिबल नहीं है। तो मैनुअली आपको यहाँ पे डालना है कि आपको कितना ब्रोकरेज चार्ज हुआ बाय करने के लिए, सेल करने के लिए, प्लस डीपी चार्जेस जो ओवरऑल ट्रांजैक्शन चार्जेस लगे हैं वो यहाँ पे मैनुअली आपको डाल देना है। और income tax short term capital gain जो कि पंद्रह परसेंट फ्लैट लगता है, ये मैंने जनरली डाल दिया है पंद्रह परसेंट और उसके ऊपर जो फोर परसेंट का सेस लगता है उसकी कैलकुलेशन यहाँ डाल दी है। लेकिन इस शीट को टैक्सेशन के लिए मत यूज कीजिएगा, ये एक रफ आइडिया देने के लिए है क्योंकि टैक्सेशन भी एक अलग टॉपिक है, गोल्ड में अलग तरह से टैक्सेशन होता है, इंटरनेशनल ETFs में अलग तरह से होता है, तो उस चीज का ध्यान रखना चाहिए आपको। लेकिन जनरल आइडिया इस शीट ये लगा लेगी कि ओके फिफ्टीन परसेंट टैक्स यहाँ पे एसटीसीजी के हिसाब से कैलकुलेट कर लेगी शीट। और ये सब डिडक्ट करने के बाद प्रॉफिट में से ब्रोकरेज और इनकम टैक्स डिडक्ट करने के बाद जो अमाउंट बचता है वो यहाँ आता है। अगर आप खुद को कुछ डिविडेंड पे कर रहे हैं, इस प्रॉफिट में से कुछ शेयरिंग रख रहे हैं अपने लिए, वो यहाँ पे ट्रैक होता है डिविडेंड पेड टू सेल्फ, और वो परसेंटेज वाइज है, आप कितना डिविडेंड रखना चाहते हैं। बाय डिफॉल्ट यहाँ ट्वेंटी परसेंट है, आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको कोई डिविडेंड नहीं रखना है, सब कुछ ग्रोथ अमाउंट में डालना है, इसे जीरो एंटर करना है। यहाँ येलो वाले सेल में टॉप में एंटर करते ही देखिए अब डिविडेंड जीरो हो जाएगा और सारा का सारा आपका ग्रोथ अमाउंट में चला जाएगा। अब यहाँ 815 का ग्रोथ अमाउंट आ गया, आ, उसको मैं समझाता हूँ। लेकिन क्योंकि मैंने आई टी बीज को सेल कर दिया है तो खरीदा हुआ माल सिर्फ वो माल है जो मेरे पास अभी भी होल्डिंग में है, तो आई टी बीज अब मेरी होल्डिंग में नहीं है, तो मुझे इसे सिंपली डिलीट कर देना है। तो ये वाली रो पे, रो नंबर पे राइट क्लिक कीजिए और डिलीट रो कर दीजिए, ठीक है। तो ये जो राइट हैंड साइड में टेबल है जो मैंने ऐड किए हैं, summary of investment in various ETFs, okay, ये वाली समरी और ये वाला जो टेबल है summary of investment in various underlying asset, ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएंगे। जो भी आप डिलीट कर रहे हैं वो हट जाता है, जो भी आप ऐड कर रहे हैं वो ऑटोमेटिकली ऐड हो जाता है यहाँ टेबल्स में। इनमें कुछ चिंता करने की जरूरत नहीं, आप जब डिलीट कर रहे हैं कि वो गलती से डिलीट ना हो जाए, वो डिलीट नहीं होगा, वो ऑटो रीसेट हो जाएगा ये वाला टेबल। और ये टेबल आपको क्या बता रहे हैं कि आपका पर्टिकुलर ETF का क्या चल रहा है। तो बैंक बीज में मेरा इतना इन्वेस्टेड अमाउंट है, इतनी क्वांटिटी है और इतना गेन्स है, और उसको मैंने सॉर्ट किया है टोटल गेन्स से कि सबसे ज्यादा गेन्स जिसमें होंगे वो टॉप में आएगा और जैसे जैसे गेन्स कम है वो नीचे आएगा, ताकि आपको एक समरी में भी दिख जाए ओके बैंक बीज में मेरे अभी सबसे ज्यादा गेन्स चल रहे हैं, ओके, और निफ्टी बीज में सबसे कम गेन्स है मेरे पास। उसी तरह मैंने यहाँ पे अंडरलाइंग एसेट की समरी भी दे दी है कि निफ्टी बैंक अंडरलाइंग एसेट, अगर आपने निफ्टी बैंक को मल्टीपल टाइम्स खरीदा है या अलग-अलग ETFs खरीदे हैं, क्योंकि शीट जो मैंने आपको दी है कस्टमाइजेबल है, मैंने तो एक ही ETF रखा है अलग हर एक अंडरलाइंग से, लेकिन अगर आप चाहें तो बढ़ा सकते हैं मास्टर ETF लिस्ट से कॉपी करके यहाँ पे ETF का कोड, जैसे फॉर एग्जांपल सपोज मुझे सिल्वर का एक और ऐड करना है तो सिल्वर बीज ऑलरेडी यहाँ है, तो मैं जाऊंगा मास्टर ETF लिस्ट में और सिल्वर को सर्च करते हैं, S I L V R silver, let's see कहाँ है सिल्वर, सिल्वर सबसे नीचे है, तो सिल्वर बीज ऑलरेडी है, तो नेक्स्ट जिसमें सबसे ज्यादा वॉल्यूम है वो है सिल्वर आई ETF। तो इसको कोड को और इसका अंडरलाइन को कॉपी कीजिए और अपनी शीट में जाके right click paste special values only कर दीजिए। उसके बाद ये वाला ETF भी आपकी लिस्ट में शामिल हो गया है। तो इस तरह से आप कोई भी ETF अपनी लिस्ट में ऐड कर सकते हैं या रिमूव कर सकते हैं। सपोज मुझे सिल्वर बीज में नहीं करना है, मे बी किसी और स्ट्रेटेजी से मैं सिल्वर बीज में बाइंग कर रहा हूं, इसलिए मुझे यहां नहीं करना है, तो इसे हाईलाइट कीजिए, इन दोनों येलो वाले एरिया में जो है डिलीट कर दीजिए। अब से सिल्वर बीज इस शीट का पार्ट नहीं है, यहाँ पे नए रिकमेंडेशन में नहीं आएगा। हाँ, आपने ऑलरेडी बाय करके रखा है, जो खरीदा हुआ माल में है एंट्री, उसको कोई इफेक्ट नहीं होगा अगर आप वहां से डिलीट करते हैं। तो वहां कोई भी अपडेट आप करते हैं ETF लिस्ट में उसका असर यहाँ पे खरीदा हुआ माल पे नहीं पड़ता है डायरेक्टली, कि ये जो आपकी ऑलरेडी होल्डिंग है उस पर कोई असर नहीं पड़ता है, ठीक है। तो अगर आपका कोई कोड चेंज होता है तो वो आपको दोनों जगह अपडेट करना पड़ेगा। एएमसी जब कोड चेंज करती हैं तो यहाँ पे भी अपडेट करना पड़ेगा आपको और ETF लिस्ट में भी अपडेट करना पड़ेगा। ऑलराइट, तो ये हो गया एक और नया फीचर। तो सबसे बढ़िया फीचर जो मैंने दिया आपको, ETF LIFO सेल को आराम से कॉपी पेस्ट कर लीजिए। इसमें जो कई लोग कंफ्यूज हो जाते थे कि max invested amount on this date क्या है, वो भी मैंने यहाँ पे शीट ऑटोमेटिकली पुल करेगी, आपको सिर्फ कॉपी पेस्ट करना है। वो यहाँ पे देखिए आ गया invested amount on this date, ठीक है। तो आपको कहीं और से एक्स्ट्रा कॉपी पेस्ट करना ही नहीं है, एक ही बार में सब कुछ कॉपी पेस्ट हो जाएगा। हाँ, बस सेल प्राइस अपडेट कीजिए और आपका पूरा डेटा अपडेट हो जाएगा, और ब्रोकरेज भी अपडेट कर लीजिए अगर आप उसे ट्रैक कर रहे हैं तो। ओके, तो अब हमने क्योंकि प्रॉफिट बुक किया, देखिए ग्रोथ अमाउंट यहाँ पे ऐड हो गया है 652। तो बिका हुआ माल में देखिए ग्रोथ अमाउंट हमारा 652 है। वो कैपिटल मैनेजमेंट में भी आपको बैलेंस दिख जाएगा कि आपका टोटल जो आपने ऐड अभी तक किया है, जो ग्रोथ अमाउंट आपने अचीव किया है और जो विड्रॉ कर लिया है, वो यहाँ पे टोटल ऐड होके दिखता है और यही अमाउंट आपका खरीदा हुआ माल में यूज होता है। तो देखिए अब नेक्स्ट बाइंग है ट्वेल्व थाउजेंड थर्टीन रुपीज का मुझे कह रहा है, तो जब मैं नेक्स्ट ETF कोई खरीदूंगा तो थोड़ा सा ज्यादा अमाउंट इन्वेस्ट होगा। तो जैसे जैसे आपका ग्रोथ अमाउंट बढ़ेगा, आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट हर एक ETF में बढ़ता जाएगा और आपकी कंपाउंडिंग इफेक्ट की पावर बढ़ती जाएगी। ओके, अगर मैं कोई विड्रॉल करता हूं, सपोज मुझे विड्रॉल करना है, ये प्रॉफिट 652 मुझे विड्रॉ करना है, ठीक है। जैसे ही मैं यहाँ से विड्रॉ में डालता हूं ये अमाउंट, ये देखिए वापस 6 लाख हो गया, क्योंकि मैंने इनिशियली 6 लाख डाला था, ग्रोथ अमाउंट में 652 आया, वो मैंने विड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब ये 6 लाख हो गया और खरीदा हुआ माल में भी ये ऑटोमेटिकली 6 लाख हो गया। तो यहाँ इसलिए मैंने येलो कलर यहाँ से हटा दिया है, क्योंकि यहाँ अब आपको अपडेट नहीं करना है, कैपिटल मैनेजमेंट में अपडेट करना है। ऑलराइट, तो ये हो गए खरीदा हुआ माल के नए फीचर्स। बिका हुआ माल में कुछ ज्यादा नहीं है, कॉपी पेस्ट मैंने आसान कर दिया है, बाकी सब जो पहले था वैसा ही है। राइट हैंड साइड में आपको समरी मिल जाएगी कि आपका मंथली प्रॉफिट कितना चल रहा है, percentage wise etcetera etcetera. Okay, तो शीट हमने समझ ली। अब थोड़े कॉमन इश्यूज पे बात कर लेता हूं। और शीट आपको कहाँ मिलेगी, उस शीट का परचेज लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप ये शीट यूज करना चाहते हैं तो आप वहां से जाके परचेज कर सकते हैं और इस शीट को इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। जिन लोगों ने मेरी ETF Shop की LIFO वाली शीट रिसेंटली परचेज करी थी in the month of March और अप्रैल, मैं उन्हें हंड्रेड रुपीज का डिस्काउंट ऑफर कर रहा हूं। तो अगर वो डिस्काउंट अवेल करना चाहते हैं, वैसे तो मैंने इसकी कीमत बहुत ही कम रखी है, जो फीचर्स मैं दे रहा हूं उसके हिसाब से इसकी कीमत ना के बराबर ही है, जो मुझे लोग फीडबैक भी देते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप डिस्काउंट अवेल करना चाहते हैं, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, मैं आपको डिस्काउंटेड फी वाला लिंक दे दूंगा और आप वहां पेमेंट करके इस शीट का लिंक मुझसे ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है मेरी मेहनत इतना डिजर्व करती है कि आपको डिस्काउंट की जरूरत नहीं है, तो आप सीधा सीधा बाय कर सकते हैं नई वाली शीट। ओके, अब बात कर लेते हैं कुछ कॉमन इश्यूज की जो लोग फेस करते हैं गूगल शीट यूज करते हुए और उनके सॉल्यूशंस क्या हैं।
सो, पहला कॉमन इश्यू है ETF data not populating in the sheet. तो कई बार क्या होता है, AMCs जो होते हैं अपने ETF के कोड्स चेंज कर देते हैं, या कई बार गूगल फाइनेंस में डेटा अवेलेबल नहीं होता है तो शीट पुल नहीं कर पा रही होती है। कल तक पुल कर रही थी, आज नहीं पुल कर रही है। तो किसी भी कारण से अगर वो पुल नहीं कर रही है, मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया था कि शीट में एरर आने लग जाएगा और आपको मास्टर शीट से कैसे पुल करना है नया ETF। ठीक है, तो ये है इसका सोल्यूशन कि मास्टर ETF शीट को यूज कीजिए और नया कोड वहां से, जो भी वर्किंग कोड है वहां से ले लीजिए। ठीक है, पहली बात तो ये हो गई। दूसरा, अगर you know कई सारे अंडरलाइन का एक ही कोड है और वही काम करना बंद कर दे तो कोई घबराने की और कोई चिंता की बात नहीं है, क्योंकि शीट को मैंने ऐसे डिजाइन किया है कि कोई अगर कोड काम नहीं कर रहा, उसका डेटा नहीं आ रहा है, शीट ऑटोमेटिकली उसको इग्नोर कर देती है। जो ETF लिस्ट की रैंकिंग वाली लिस्ट है उसमें वो पार्टिसिपेट ही नहीं करता है, तो आपको कोई एरर नहीं आएगा उस एरर की वजह से, और ETFs काम करना नहीं बंद करेंगे, सिर्फ वो वाला ETF पार्टिसिपेट करना बंद कर देगा, तो उसको इग्नोर कर सकते हैं आप। ओके, दूसरा कॉमन इश्यू आता है some formula based data is not populating correctly. तो कई जगह मैंने फॉर्मूलाज दे रखे हैं शीट में, कई बार लोग मैनुअली उसमें एंट्री कर देते हैं या फिर गलती से फॉर्मूला डिलीट कर देते हैं। ऑल्दो मैंने वो वाला सेक्शन हाइड कर दिया है, वो रो हाइड कर दी है, जो कि मैंने यहाँ शीट में मेंशन भी किया है। अगर आप खरीदा हुआ माल में जाएंगे, row eight contains formulas, do not alter और डिलीट that रो, मैंने लिखा भी है यहाँ पे, लेकिन कई बार एक्सीडेंटली लोग डिलीट कर देते हैं या फिर मैनुअली कुछ यहाँ एंटर कर देते हैं। जैसे मैं यहाँ मैनुअली एट टाइप कर देता हूँ, देखिए ऊपर का सब गायब हो गया, क्योंकि यहाँ मुझे मैनुअली नहीं डालना है डेटा। तो इसको कैसे सॉल्व करना है ये मैंने एक वीडियो में कवर किया था। उस वीडियो का टाइटल था trouble shooting Google sheet issues. तो आप मेरे चैनल पे जाके ये वाला सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा रेजोल्यूशन कि कैसे इस तरह के इश्यूज को रिजॉल्व करना है। नेक्स्ट कॉमन इश्यू आता है how to get the updates in future. तो आज मैंने जो शीट लॉन्च करी है उसमें कुछ फीचर्स दिए हैं, लेकिन जिन लोगों ने मेरी शीट पिछले साल ले ली थी उनको पता है मैंने रेगुलरली अपडेट्स किए हैं और you know कई सारे फीचर्स मैं ऐड करता रहता हूँ। कई बार ETF कोड चेंज होते हैं, उनको अब मैं अपडेट करता रहता हूँ। तो कोई भी किसी प्रकार का इंपॉर्टेंट चेंज होता है जो मैं शीट में करता हूँ वो आपकी शीट में नहीं आएगा, क्योंकि आपने एक बार शीट की कॉपी बना ली तो आपकी शीट आपके लेवल पे चली जाती है, मेरा कोई उस पर एक्सेस नहीं रहता है। तो मेरे जो अपडेट्स हैं वो आपकी शीट में कैसे आएंगे, उसके लिए आपको क्या करना होता है, the original sheets link will be available in the strategy sheet, जो मैंने आपको दिखाया था कि आप स्ट्रैटेजी शीट में जाएंगे तो यहाँ ओरिजिनल शीट का लिंक है जिससे आप मेरी अपडेटेड शीट को एक्सेस कर पाएंगे। तो पहले वो आपको खोलना है, उसके बाद उसको कॉपी बनाना है और उसके बाद अपना डेटा ट्रांसफर कर लेना है। जो भी आपने करंट बाइंग में है, खरीदा हुआ माल शीट में है, जो आपका बिका हुआ माल शीट में है, वो डेटा ट्रांसफर करना है। इस पे भी मैंने एक डिटेल्ड वीडियो पूरे you know demo के साथ बनाया है, जिसका टाइटल है how to do data transfer from one shop to another. तो इसको आप सर्च करेंगे मेरे चैनल पे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा और स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है वो भी डेमो के साथ आपको दिख जाएगा। तो ये है उसका सोल्यूशन।
तो दोस्तों ये है E T F three point O LIFO वाला वर्जन। FIFO वर्जन मैं जल्दी ही लॉन्च करूंगा कुछ समय बाद, क्योंकि उसमें एक अलग तरीके से काम करना पड़ता है, FIFO का वर्किंग थोड़ा अलग होता है। तो LIFO ही मेरी मोस्ट पॉपुलर शीट थी, इसलिए मैंने पहले LIFO बना दी, FIFO ही मैं जल्दी बनाऊंगा। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन हो इससे रिलेटेड आप कमेंट में पूछ सकते हैं। आपको शीट खरीदनी है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके आप शीट को परचेज कर सकते हैं। और जैसे मैंने कहा, जिन लोगों ने मार्च या अप्रैल में मेरी ETF Shop वाली शीट खरीदी है, मेरी बहुत सारी अलग अलग शीट हैं, उन पे कोई डिस्काउंट नहीं है, सिर्फ ETF Shop LIFO अगर आपने खरीदी है तो आप डिस्काउंट के लिए मुझे ईमेल कर सकते हैं, मैं आपको हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट ऑफर कर दूंगा। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए। उम्मीद करता हूँ ये जो नया वर्जन है आपके काम आएगा और इसी तरह जिस तरह की सफलता हमें पिछले साल मिली है आने वाले कई सालों तक मिलती रहेगी। तो अगले वीडियो तक इजाजत दीजिए, जल्दी ही मिलूंगा आपसे। नमस्कार।